हेलो बच्चो नमस्कार मैं हूँ नारायन पटेल आपके अपने चनल पर आज हम बात करेंगे राष्टी आएवं योगिता आधारित चात्रवर्ति परिच्छा 2025 में बात करने जा रहा हूँ नेशनल मेंस कम मेरिट स्कॉलर्सिट इग्जामिनेशन 2025 जिसमें एक नया अपडेट आया है और उस अपडेट से आप सभी का बहुत फायदा भी होने वाला है पहले आपको रिजल्ट बहुत बाद में मिलता था अब आपको परिच्छा देने के बाद कुछी दिनों बाद रिजल्ट मिल जाएगा ये कैसे पासिल हुआ पहले जो है आपको एक सीट दी जाती थी उस सीट में आपको करना क्या रहता था क्वेश्चन जितने दिये रहते थे उनके आप ऑप्सन ए, बी, सी, डी या वन, टू, थिरी, फोर हुआ करता था उसे आपको लिखना होता था अब ये सारी बेवस्था है खतम करके आपको एक OMR सीट दी जाएगी जिसमें आपको गोले ब्लैक करने होंगे तो पहले कैसे स सीट में बदलाओ हुआ है और उसी के अनुसार आपको परिच्छा देना है अगर आप ये देख लेते हैं तो आपको परिच्छा में काफी आसानी होगी और उसी हिसाब से आपको परिच्छा देनी है तो आईए ले चलते हैं आपको स्क्रीन पर दिखाते हैं पहले और जो इसमें आपके लिए 180 प्रशन आते हैं जिसे 90 प्रशन आपके जो है रिजनिंग के रहते हैं और दूसरा जो सेच्छिक बाग होता है 90 प्रशन इसमें रहते हैं नहीं एक से लेकर के 90 तक और 91 से लेकर के 180 तक रहते हैं यह तो आपको पता है इसके लिए भरना क्या रहता था वो भी मैं पहले बता दूँ और अब क्या भरना है ये चीजे तो आपको करनी पड़ेंगे जैसे आपको अपना परिच्छा एंदर का नाम जो भी आपको एड्मिट कार्ड मिलेगा उस पे जो लिखा होगा आप उसका साथ फर्म लिख सकते ह अब हर्थी का नाम अपना नाम इस पर सब्दों में लिख देना है अंग्री जी के बड़े अक्षरों में और अपने पिता जी का नाम इसके बाद राजी का कोड जैसे आप उत्तर प्रदेश ते तो मालिया आपका एकईस है राजी कोड तो आप एकईस यहां पर डाल लें 25 अगर 25 दिया है तो आपको 0025 लिख देना है अनुकरमांग आपको जो भी आपकी सीट आएगी उस पे आपका अनुकरमांग आपका लिखा होगा जो आपका इडमिट कार्ड है वो आप यहां पर भर दोगे उसके बाद जनतिती भी आपके इडमिट कार्ड पर लिखी होग पढ़ेंगे एरिया आप ग्रामिड से आते हैं कि सहर से आते हैं यह भी आपको भरना पढ़ेगा बाकि आपका चुनोती वाला है नित्व आप उसको छूड़ देंगे अगर कोई बच्चा सोतंतरता संग्राम से नानी से उससे आता तो यहां पर कर लेंगे इसके बाद आपक समझ लीजे बस अभी एक बंड लगेगा आगरा लखनव है ना भोपाल तो आप अब इसमें आपसंस दिये रहते थे एक दो तीन और चार तो आपको पहले क्या करना रहता था बच्चो माल लिया दिल्ली सही था तो एक का एक यहां लिखना रहता था अब आपको ऐसा एक आदर्स भरी हुई आपको OMR सीट में यहां पर दिखा रहा हूँ अब आपको इसमें करना क्या है अगर आपको पूली आपको यह OMR सीट अगर मिलेगी तो उसमें आपको अपना रोल नंबर भी लिखना रहेगा जैसा कि यह लिखा अब आपको करना क्या बच्चो क्या लाएं यह बिल्कुल आप इधर उधर नडिगें बस यह धिखार रखना जैसे दो है तरीके दो वाला काला की अगया अगर आपका 5 है तो देखे 5 को 0 है तो देखे सब से नीचे लाकर 0 है या निए एक से लेकर के 9 तर सब से नीचे 0 है तो सबसे 0 है प 그런데 आपकर 2 आता ह तो आप दो को क्या करोगे, दो नमबर वाले को, एक नमबर है तो ये 5 को 5, 0 अधि फिर नीचे आपको लाना पड़ेगा, और ठीक इस प्रकार से आपको ये पूरता काले करने, इसके लिए आप काले पेन का प्रियोग करेंगे, तो आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा, वूखिलेट नमबर आप इसी तरी करेंगे, अब आपको हमाते प्रशनों की बात बताते हैं, प्रशना आपको करने कैसे हैं? माल लीजी आपके पास प्रश्ण संख्या 1 आया जिसमें आपसे पूछा गया कि भाई सबसे छोटी संख्या कौन सी है सबसे छोटी संख्या कौन सी है उसके आप्शन आ गए A, B, C और D माल ले सबसे छोटी प्राकरतिक संख्या 1, 2, 0 और 3 तो आपको पता है कि सबसे छोटी संख्या हमारी A होती है तो आपको आप्शन एदे के A लिखा है, यहाँ B है, C है और यह D है तो आपको तुरंट आप्शन A पहला सही है तो इस A वाले को आपको अपने ब्लेक वाले पेंस से निकाल करके इसको काला कर देता है, कर देना जैसा कि मैं आपको यहाँ पर काला करके दिखा रहा हूँ मतलब आपको ठीक इसी प्रकार से सारी चीज़े वहाँ पर भरनी होगी जिससे आपका कुई भी चीज गलत ना हो अगर आप तनिक भी गलती करोगे तो आपके लिए और अगर यह बाहर निकल जाता आपका आला नहीं कर पाते हो तो आपकी कॉपी चेक नहीं होगी और ऐसे प्रशन को करने के लिए आपको एक साउधानी रखनी रहती हूँ वो सबसे बड़ी है आप जिस प्रशन को कर रहे हो यह ध्यान रखना मालिया आपने प्रसन संक्या 11 कर रहे हैं तुरंत आप 11 के सामने उंगली रखे और उंगली रखने के बाद मालो हमें D रखना है तो B का पहले मैं बता दूँ जैसे मैं यह D लिखा है इसके अंदर तो आप इसको रखने के लिए D में सबसे पहले इसके हम सरफेस जो सबसे किनारा होता है उस किनारे को हम लोग रंग जैसा कि हम आपको यहाँ पर रंग करके यह दिखा रहे हैं ऐसे जिस से बन जाए और अंदर आप तुरंट इसको काला कर सको, तो ये बच्चो छोटी सी बात है, लेकिन अब इससे क्या होगा, पहले ये कापियां हमारी हाँ से चिक हुआ करती थी, अब ये एक मिनट में डेर सो से 200 कापियां चिक होगी, तो रिजल्ट आपका बहुत जल्दी बनेगा, होने की संभावना हो सकती थी, लेकिन अब यहां से कोई भी संभावना आपके लिए नहीं रहेगी, तो ये छोटी सी जानकारी थी, अगर किसी को समझ ना आया हो, वो हमें कमेंट करें, हम उन्हें दुबारा उस कमेंट पर जवाब भी देंगे, और उनके लिए एक नेक्स झाल